राजधानी दिल्ली में कोरोना संक्रमण का ग्राफ लगातार नीचे आ रहा है और इसको लेके दिल्ली सरकार लगातार जो दिल्ली में पाबंदियां लगाई हुई हैं उसको कम करती जा रही है। अगर हम कल की बात करें तो कल राष्ट्रीय राजधानी दिल्ली में डीडीएमए की एक महत्वपूर्ण बैठक हुई, जिसके बाद ये फैसला लिया गया कि दिल्ली में जो बंद स्कूल है उनको खोल दिया जाएगा, साथ ही दिल्ली में जो जिम और स्पा बंद किए हुए थे उनको भी खोल दिया जाएगा। आपको जानकारी दे दें, दिल्ली में जो स्कूल खुल रहे हैं वो चरणबद्ध तरीके से खोले जाएंगे। पहले 9वीं से 12वीं तक के स्कूल खोले जाएंगे और ये 7 फरवरी से खुलने जा रहे हैं। उसके बाद 14 फरवरी से नर्सरी से लेके 8वीं तक की कक्षाएं खोल दी जाएंगी। तो कोरोना की वजह से बीते कई महीनों से हम ये कह सकते हैं जो स्कूल्स बंद हैं, बच्चों की पढ़ाई पर ज़्यादा असर पड़ रहा है। तो माता पिता का क्या कुछ कहना है, आखिरकार अब स्कूल जो है उनके दरवाजे खुल चुके हैं, स्कूल में एक बार फिर से घंटी बजेगी, तो बच्चों की क्या राय है ये जानेंगे, उनके माता पिता की क्या राय है ये जानेंगे। हमारे साथ कुछ लोग मौजूद हैं, इनसे बातचीत कर लेते हैं। मैम क्या नाम है आपका? मैम आपके बच्चे हैं, कौन सी क्लास में पढ़ते हैं?
Third class और
6th class. Ma'am आप जो है दिल्ली में लगातार कोरोना के केसेस कम हो रहे हैं, कल एक बैठक हुई जिसमें फैसला लिया गया कि अब स्कूल के जो दरवाजे हैं बच्चों के लिए दोबारा खोल दिए जाएंगे। पहले जो है वो 9वीं से 12वीं के स्कूल खुलेंगे और 14 फरवरी को नर्सरी से लेकर 8वीं तक के स्कूल खुलेंगे। इसको कैसे देखते हैं, सरकार का ये फैसला कैसा है?
सरकार का फैसला बिल्कुल ठीक है कि क्योंकि 14 फ़रवरी को स्कूल खुल जाना चाहिए। ऑनलाइन क्लासेस में बच्चों की आइज़, उनकी स्टडी इतनी ढंग से नहीं हो पा रही, जो बच्चे स्कूल जाके स्टडी अच्छे रहती है। और अब बच्चों का स्टडी और वो क्या कहते हैं,
ऑनलाइन मतलब हम ये कह सकते हैं कि जो क्लासेस जो होनी चाहिए थी, जो नॉलेज होनी चाहिए थी, वो नहीं हो पा रही है बच्चों के, विकास नहीं हो पा रहा।
ऑनलाइन ऑफलाइन ऑफलाइन होनी चाहिए, नहीं हो पा रही। स्पीड भी बहुत कम हो गई बच्चों की। हाँ जी, ना इनकी एक्टिविटीज़ हो पा रही ढंग की जो स्कूल में प्रॉपर होती है सारी चीज़।
तो आप क्या चाहते थे कि स्कूल खुल जाने चाहिए? सरकार का फैसला सही है, स्वागत करते हैं इसका,
सरकार का फैसला बिल्कुल ठीक है, स्कूल खुल जाना चाहिए।
खुल जाने चाहिए।
हाँ जी,
और बच्चों से भी बातचीत करेंगे। बच्चे क्या नाम है आपका, कौन सी क्लास में पढ़ते हो, क्या कहोगे आप जो स्कूल है वो खोल दिए गए हैं सरकार ने, स्कूल को मिस करते थे,
स्कूल को मिस।
जाना मिस करते थे? आप जब जाएंगे तो क्या करेंगे स्कूल में, अपने दोस्तों से मिलेंगे,
हाँ बोल, टीचर से मिलेंगे।
टीचर से पढ़ाई करेंगे, खेलेंगे, लेकिन कोरोना का ध्यान भी रखना है, मास्क पहनेंगे, प्रिकॉशन रखेंगे।
हाँ जी, प्रिकॉशन।
हाँ।
ठीक है। बेटा आपका क्या नाम है,
अभिषा, आप बताओ आप।
अभिषा जैन।
आप कौन सी क्लास में पढ़ती हैं?
6।
आप बताइए कैसा लग रहा है आप जो इतने दिनों बाद जो है स्कूल खुल रहे हैं, कैसा लगेगा, अपने दोस्तों से मिलेंगे?
अच्छा लग रहा है, अच्छा लग रहा है। ऑनलाइन में प्रैक्टिकली पढ़ाई नहीं हो पाती थी, ऑफलाइन में अच्छे से स्टडी मटेरियल्स वगैरह होके अच्छा लगेगा स्कूल खुलेगा।
कितने महीने बाद अब स्कूल खुल रहे हैं, तो जब जाएंगे दोस्तों से किस तरीके से मिलेंगे, टीचर से कैसे मिलेंगे, खुशी हो रही है सर?
एक सरप्राइज की तरह <laughs> 2 इयर्स बाद आप।
फैंटेसी।
फैंटेसी ध्यान रखना भी बहुत ज्यादा जरूरी है, प्रिकॉशंस रखेंगे।
प्रिकॉशंस
अच्छा, आपके अपने जो स्कूल के जितने भी दोस्त होंगे उनसे बात हुई होगी, अब स्कूल खुल रहे हैं, क्या बात हुई उसमें?
जब पिछली बार भी खुल रहे थे तब तो मैंने फ़ोन कर करके बोला था स्कूल से ओपनिंग, अभी सब खुश है।
सब खुश हैं, आप भी खुश हैं? पहले दिन से जाएंगे?
हाँ, यस।
यस।
मैम आप बताइए, अब आप क्या कहेंगे बच्चों जो जिनके माता पिता नहीं भेजना चाह रहे हैं इस वक्त, उनको क्या कहेंगे?
नहीं, एक्चुअली मैं भेजना चाहती हूँ।
जी
मैं स्कूल से एग्री हूँ, सरकार से भी कि हाँ स्कूल खुल जाने चाहिए, क्योंकि नहीं हो पा रहा ऑनलाइन। पेरेंट्स की भी पूरी ड्यूटी लग जाती है, 8 o'clock तक बैठ जाते हैं और 1 o'clock तक क्लास चलती रहती है, चलती रहती है।
चलती रहती है,
और टीचर पे भी प्रेशर ज़्यादा है, खाली पेरेंट्स पे नहीं, टीचर पे भी प्रेशर ज़्यादा है। कुछ ऑनलाइन पढ़ा रहे थे, फिर बीच में स्कूल खुल गए तो ऑफलाइन ऑनलाइन दोनों ही पढ़ा रहे थे टीचर, लेकिन जो स्कूल में स्टडी हो सकती है वो घर में नहीं।
घर पे नहीं हो सकते। लेकिन कई अभी अभिभावक ऐसे हैं मैडम जो बच्चों को नहीं भेजना चाहते, उनको क्या कहेंगे आप? ये बच्चों की जो पढ़ाई का नुकसान हो रहा है।
मैं तो यही कहना चाहूँगी कि भेजना चाहिए, क्योंकि बहुत लॉस हो रहा है इसमें पढ़ाई का सबसे ज़्यादा।
अच्छा, जहाँ स्कूल के टीचर साहब की बात हुई है कि किस तरीके से कोरोना प्रोटोकॉल्स का पालन किया जाएगा, उन्होंने बताया कुछ आपको?
अभी तो खैर इस बारे में कुछ बात नहीं हुई। मैम कहती सोशल डिस्टेंसिंग का लिया जाएगा, मास्क वगैरह वगैरह पहनाए जाएंगे बच्चों को, मील्स अपना घर से देना पड़ेगा। मतलब अभी टीचर से बात नहीं हुई।
अच्छा, आप अकेले आए हैं मार्केट में या आपके साथ?
नहीं, हस्बैंड है, फादर इन लॉ।
अच्छा, उनसे बातचीत हो सकती है? कहाँ आपके हस्बैंड? सर आपसे 2 मिनट बात हो सकती है क्योंकि आप बच्चों के पिता हैं, तो आपसे जानना चाहेंगे, लगातार इतने दिनों से स्कूल बंद है, अब स्कूल खोल दिया सरकार ने, इस फैसले को कैसे देखते हैं, क्या कहेंगे?
बहुत बढ़िया सर,
खुलने चाहिए थे स्कूल?
खोलने चाहिए सर।
सरकार के फैसले का स्वागत करते हैं, क्योंकि ऑफलाइन और ऑनलाइन क्लासेस में कितना अंतर आता है, आप क्या कहेंगे?
बहुत बहुत बढ़िया सर। बहुत डिफरेंस है सर।
बच्चे पढ़ते हैं घर में वैसे ऑनलाइन पे?
नहीं, बच्चे जो पढ़ाई होनी चाहिए वो नहीं हो पाती है, बच्चे खराब हो गए हैं।
घर में रह के
घर में रह शैतानी करते हैं, ना पढ़ते हैं ना खाने,
शैतानी करते हैं,
शेड्यूल बिगड़ चुका है, शेड्यूल।
पूरा शेड्यूल बिगड़ गया।
शेड्यूल बिगड़ गया है। तो अब जब स्कूल खुल रहे हैं, आप बच्चों को पहले दिन से भेजने में राजी हैं?
First day, first day.
रजामंदी है आपकी?
Yes yes.
और जो बाकी अभिभावक हैं उनको क्या कहेंगे, उनको भी भेजना चाहिए प्रोटोकॉल्स का, लेकिन सोशल डिस्टेंसिंग का पालन रखा जाए।
सबको भेजना चाहिए। Yes yes yes.
ठीक है सर, बहुत बहुत शुक्रिया। तो आपने देखा कि बच्चों का और उनके माता पिताओं का क्या कुछ कहना है।
कर दिया।
जो दिल्ली में स्कूल खुल रहे हैं 7 फरवरी से चरणबद्ध तरीके से खोला जा रहा है। और भी लोगों से बातचीत करेंगे, आपको दिखाएंगे कि क्या कुछ लोगों का कहना है, दिल्ली की जनता क्या कहती है, जो स्कूल खोले गए हैं उसको लेके बातचीत कर लेते हैं। महेश जी, क्या कहेंगे आप? इस वक्त हम चांदनी चौक में मौजूद हैं, बच्चों के जो स्कूल हैं वो खोल दिए गए हैं, बच्चों के माता पिता से बच्चों से बातें करी है, सबने स्वागत किया है इस फैसले का, आप क्या कहेंगे इस बारे में?
देखिए, मैं भी इस फैसले का बहुत ही स्वागत करता हूं और मैं यही कहना चाहूँगा, देखिए बहुत अच्छा फैसला है सरकार का कि जो दिल्ली के स्कूल खुले हैं, बहुत दिन बाद बच्चे स्कूल जाना अब स्टार्ट करेंगे, क्योंकि आप भी मानते हैं, सब समझते हैं, पेरेंट्स भी समझते हैं कि घर में वो शिक्षा, वो पढ़ाई नहीं हो पाती थी।
नहीं हो पाते जी।
एक जो आसपास का माहौल है, एक जो फील है, वो नहीं आ पाता था। घर घर होता है।
तो ये काफ़ी अच्छा फैसला है। लेकिन उसके साथ साथ मेरे को ये है कि स्कूल प्रशासन को बहुत ही सख्ती के साथ नियमों का अपने कोरोना का जो नियम है लागू, मास्क है, सैनिटाइजर है, सोशल डिस्टेंसिंग है, उन सब का पालन भी कराना बहुत ही ज़्यादा ज़रूरी होगा। जी
आपकी पिंगाक्ष फाउंडेशन है, पिंगाक्ष फाउंडेशन क्या आप स्कूल में जाके बच्चों को जागरूक करेगी, ये सारी चीजें करेगी, मास्क, सोशल डिस्टेंसिंग?
जी जी, हम अभी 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 फैसला आया है ये, तो अभी इस पे हम पूरी टीम का अपना प्लान करेंगे और पूरी टीम के साथ प्लान करके हम इस पे ज़रूर स्कूलों में जाकर के एक जागरूकता अभियान चलाएंगे कि सोशल डिस्टेंस और मतलब सभी नियमों का पालन किया जाए और बच्चों की सेफ्टी बहुत ज़्यादा ज़रूरी है।
जरूरी है। बाकी आप क्या कहते हैं कि जो फैसला है सरकार का ये ठीक है, स्कूल खोल दिए गए हैं,
ये फैसला बहुत ही अच्छा है, स्वागत करते हैं इस फैसले का।
स्वागत करते हैं आप भी, आपकी फाउंडेशन स्वागत करते हैं।
पिंगाक्ष फाउंडेशन भी इसका फैसले का स्वागत करती है।
ठीक है, और भी भाई साहब से बात कर लेते हैं। भाई साहब क्या नाम है आपका? आकाश शर्मा। आकाश जी क्या कहेंगे, दिल्ली में स्कूल खुल गए हैं, आप क्या कहना है इसका? बहुत बढ़िया बात है, स्वागत है। वैसे जल्दबाजी तो नहीं है, आपको क्या लगता है कि दिल्ली सरकार जल्दबाजी कर रही है स्कूल खोलने में?
नहीं नहीं, जल्दबाजी बिल्कुल नहीं है। देखिए, क्योंकि काफ़ी टाइम से बंद थे तो स्कूल खुलना भी एक ज़रूरी है, क्योंकि मैंने आपको जैसे भी बताया कि एक फील आना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। हम कुछ भी काम कर रहे हैं, कुछ भी कार्य कर रहे हैं, जब तक उसका आसपास माहौल नहीं होगा, एक वातावरण नहीं होगा, जब तक वो नहीं हो पाएगा।
बहुत जरूरी है, बिल्कुल।
घर पे तो वो फील, वो पढ़ाई नहीं हो पा रही थी कि बहुत दिन से बच्चों से किसी में पूछता था तो वो बोलते थे हमारी तो छुट्टी चल रही है अभी तक, मतलब कुछ पढ़ाई नहीं दे पाते थे। और ऑनलाइन भी क्लासेस चलती थी, हाँ ऑनलाइन भी क्लासेस चल रही थी, क्लासेस चलते चलते भी कुछ मस्तीबाजी करे जा रहे हैं, कुछ मतलब बीच में तो आया था कि ड्रेस पहन के ही क्लास लेनी पड़ेगी,
नॉटी ज्यादा हो गए थे। हाँ, जो विकास होना चाहिए वो हो नहीं रहा था, मतलब आप बच्चों का ही कह रहे हो,
वो नहीं हो रहा था जी, वो एक थोड़ी मस्ती चल रही थी बच्चों जी।
मस्ती चल रही है। बाकी स्वागत करते हैं इसका।
जी, स्वागत करते हैं, धन्यवाद।
ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर बातचीत करने के लिए। तो आपने देखा कि दिल्ली की जनता का क्या कुछ कहना है, ये जो फैसला आया है दिल्ली सरकार का उसको लेके, और भी लोगों से बातचीत कर लेते हैं। सर क्या नाम है आपका?
दीनानाथ।
दीनानाथ जी, दिल्ली में अब स्कूल है जो है वो खोल दिए गए हैं, दिल्ली सरकार के इस फैसले को कैसे देखते हैं? जिम और हम ये कह सकते हैं स्पा जो है वो भी खोल दिए गए हैं, क्या कहेंगे कि सरकार जल्दी तो नहीं करती स्कूल खोलने में?
नहीं नहीं, बहुत अच्छा फैसला है इन्होंने लिया, थोड़ा देर से लिया, इन्हें बहुत पहले ही ले लेना चाहिए था। ये कोरोना भगाने के लिए तो भाई सोशल डिस्टेंसिंग का पालन करना, मास्क लगाना, सैनिटाइजर लगाना, ये सब है। थोड़ा एक गज की दूरी बना के बच्चे पढ़ भी सकते थे। तो इन्होंने लिया फैसला, बहुत अच्छा लिया, थोड़ा देर से लिया क्योंकि बुद्धि थोड़ी कम आती है इन्हें।
लेकिन जो अभिभावक हैं वो कहीं ये सोच रहे हैं कि बच्चे जो हैं वो संक्रमित ना हो जाए कोई बच्चों, क्योंकि अभी अभिभावकों के मन में भी कई डर दिख रहा है, शंका दिख रही है, उनको क्या कहेंगे उन अभिभावकों को?
ऐसा नहीं है, ऐसा कुछ नहीं है। वो अगर उन्हें डर लग रही है तो उन्हें अपना हौसला बना के बच्चों को विद्यालय भेजना चाहिए। हाँ, ये जरूरी है कि सोशल डिस्टेंसिंग का पालन भी होना चाहिए।
बाकी सरकार के इस फैसले को कैसे देखते हैं?
ये बहुत अच्छा फैसला है, थोड़ा देर से है जो मेरा कहना।
ठीक है, ठीक है, बहुत बहुत शुक्रिया सर हमारे साथ बातचीत करने के लिए। तो आपने देखा कि दिल्ली की जनता का क्या कुछ कहना है। डीडीएमए ने जो ये फैसला लिया है दिल्ली में कि अब 7 फरवरी से दिल्ली में 9वीं से 12वीं तक की कक्षा जो है वो खुल जाएंगी, उनके दरवाजे खोल दिए जाएंगे और साथ ही 14 फरवरी से नर्सरी से लेकर 8वीं तक की कक्षाओं के दरवाजे बच्चों के लिए खोल दिए जाएंगे। तो दिल्ली की जनता का दिल्ली में जो बच्चे हैं स्कूल जाएंगे उनका क्या कुछ कहना है, साथ ही उनके अभिभावकों का क्या कुछ कहना है, हमने आपको ये दिखाया। बाकी हमारा चैनल आप लोगों से लगातार अपील करता है कि आप लोग सोशल डिस्टेंसिंग का पालन जरूर कीजिए। भले ही आप कोरोना संक्रमण के मामले धीरे धीरे कम हो रहे हैं, लेकिन हमें सतर्कता बरतनी बहुत ज़रूरी है। नियमित तौर से आप हाथ ज़रूर धोएं, मास्क पहने, सोशल डिस्टेंसिंग ज़रूर करें, क्योंकि सतर्कता हमारे हाथ में है।
उत्तर प्रदेश सरकार ने सभी कॉलेज और इंटर कॉलेज को पूरी तरीके से बंद कर दिया था, लेकिन धीरे धीरे कोरोना के मामले कम हुए और स्कूल खोलने की शुरुआत दिल्ली से की गई। लेकिन अब राजधानी लखनऊ के साथ उत्तर प्रदेश में लगातार कोरोना के मामले कम हो रहे हैं। ऐसे में मुख्यमंत्री योगी आदित्यनाथ ने एक बड़ा फैसला लिया है और कल अपने प्रयागराज के एक भाषण में उन्होंने 7 जनवरी से स्कूल खोलने के आदेश दे दिए हैं। हालांकि स्कूल खोले जाने के बाद किस तरीके से स्कूलों में व्यवस्था होनी चाहिए और क्या क्या वहां पर सुविधाएं होनी चाहिए, इसको लेकर आज हम कॉलेज और स्कूल में पढ़ने वाले बच्चों से बात करेंगे और साथ ही उस मुद्दे पे भी बात करेंगे जब ऑनलाइन की क्लासेस की जा रही थी और इस बीच किन किन दिक्कतों का सामना करना पड़ रहा था। तो हमारे साथ कुछ बच्चे भी हैं और उनके गार्जियन भी होंगे, हम उनसे बात करेंगे। तो सबसे पहले हम राजधानी लखनऊ के उन लोगों से बात करते हैं। क्या नाम है आपका?
नीरज गुप्ता नाम है हमारा।
नीरज, किस क्लास में पढ़ते हैं आप?
मैं इस बार फर्स्ट ईयर में हूँ साइंस साइड से, और स्कूल की पढ़ाई अभी मतलब नहीं चल पा रही है उतने अच्छे से, क्योंकि
नहीं, अभी कोरोना के जो मामले हैं वो बहुत ज़्यादा थे, स्कूल बंद कर दिए गए थे, कॉलेज बंद थे, ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी। किस तरीके से देखते थे आप कि ऑनलाइन क्लासेस में क्या क्या समस्याएं हो रही थी, क्या क्या परेशानी हो रही थी?
ऑनलाइन क्लासेस सही से चल नहीं पा रही थी, क्योंकि नेटवर्क इशू भी रहता है और काफ़ी जगह पे जैसे कई परिवार ऐसे हैं जहाँ पे 3-3 4-4 बच्चे हैं लगातार और सेम टाइम पे क्लासेस अटेंड नहीं कर पाते हैं, इसकी वजह से दिक्कतें आती हैं और नेटवर्क इशू रहता है। और पापा मम्मी ये तो नहीं कहते हैं कि आपको सबको मोबाइल ख़रीद के दे दें, ये भी नहीं रहता है। और ऑफलाइन क्लासेस होंगी अगर जो, तो हम लोगों के लिए अच्छा ही होगा, क्योंकि अब राजनीतिक में बात करें तो हम कि 1000 रैलियाँ, जब 1000 आदमी जब रैलियाँ निकाल सकते हैं तो हम 200 बच्चे अगर जो हम लोग स्कूल जाएंगे तो हम लोगों को कोरोना हो जा रहा है। और जो 1000 बच्चे मतलब जो रैलियाँ निकाल रहे हैं उनके लिए कोरोना नहीं हो रहा है, और ना ही सोशल डिस्टेंसिंग हो रही है, रैलियाँ निकल रही हैं। तो हम लोग स्कूल जाएंगे अगर जो नियमों का पालन होगा तो हम लोगों को कोरोना कैसे हो सकता है। और मेरे कहने का मतलब ये है कि अगर जो वैक्सीन लगवा के जा रहे हैं आप, मास्क वास्क लगा के जा रहे हैं, ठीक है, तो कैसे कोरोना होगा आप जब नियमों का पालन करेंगे तो।
बिल्कुल निश्चित तौर पर ये बात बिल्कुल सही है कि राजनीतिक जो पार्टियां हैं वो रैलियां कर रही हैं, 1000 लोग भीड़ इकट्ठा करके रैलियां कर रही हैं, उसमें कोरोना नहीं फैल रहा है। लेकिन अगर बच्चे स्कूल जाएंगे तो कोरोना का डर रहता है। और भी लोग हैं, हम उनसे एक बार बात करने की कोशिश करेंगे। मैम आप आ जाइए एक मिनट। मैम क्या नाम है आपका?
विमला देवी।
जी, 7 तारीख से स्कूल खोले जा रहे हैं, तो आप किस तरीके से देखते हैं? क्योंकि अभी तक तो कोरोना के मामले ज़्यादा थे, ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, बच्चों को बहुत समस्या आ रही थी, लेकिन अब 7 तारीख से ऑफलाइन क्लासेस चलेंगी, मतलब बच्चे स्कूल जाएंगे, तो आप किस तरीके से देखते हैं कि स्कूल में जो तैयारियां हैं वो कैसी होनी चाहिए?
हम कहते होनी चाहिए, मास्क लगाए रहे बच्चे और होनी चाहिए कि बच्चे घर में शैतानी और क्या करते हैं, स्कूल को 2-4 घंटा तो ज़रूर चलना चाहिए।
मैम, लेकिन ऑनलाइन जो क्लासेस होती थी उसमें बहुत दिक्कतें होती हैं, नेटवर्क इशू रहता है, बच्चे क्रॉस क्वेश्चन नहीं कर पाते हैं, पढ़ नहीं पाते हैं सही से। तो अब ऑफलाइन जो ये स्कूल खोले जा रहे हैं, तो आप किस तरीके से देखती हैं और क्या सुविधाएं होनी चाहिए बच्चों के लिए?
सुविधा स्कूल खुलना चाहिए, हम तो यही कहते हैं बच्चे के स्कूल ज़रूर खुले और ज़रूर जो है पढ़ाई होना चाहिए कि बच्चे घर में और बिगड़ रहे हैं, स्कूल होना चाहिए। पहले जैसे था कुछ नहीं, कोरोना खाली भरम है एक रह गया बस, है कुछ नहीं। हमेशा इंसान तो बीमारी कभी छूटा नहीं, हमेशा चलता रहेगा ना, इसलिए स्कूल तो ज़रूर है खुल जाए बच्चे के लिए, यही है बस। और ठंडा भी कम हो गया है अब तो।
हमारे साथ और भी अभिभावक हैं, उनसे एक बार बात करने की कोशिश करेंगे। मैम, क्या नाम है आपका?
माधुरी।
स्वाति जी, 7 जनवरी से स्कूल खोले जा रहे हैं, क्या लगता है कि जो सरकार ने ये फैसला लिया है ये सही है या नहीं? क्योंकि अभी कोरोना के मामले जो है वो धीरे धीरे कम हुए हैं, लेकिन पूरी तरीके से कम नहीं हुए हैं।
सही है, सही है, सही है, खुलने चाहिए।
हाँ।
वो हमारे यहाँ बच्चा खुद ही घर पर पढ़ता है, ऑनलाइन पढ़ता है तो कुछ भी नहीं पढ़ पाता, क्योंकि रख लिया और उसमें किताब रखी तो ठीक, देखा तो ठीक, नहीं देखा तो कोई बात नहीं, इधर उधर हो रही, कभी कुछ खा रही, कभी ऊपर जानी, कभी नीचे जानी, उसको नहीं बुक देखती हैं, तो उसमें कोई पढ़ाई ठीक नहीं होती है, बस ऐसे ही नाम के लिए हो रहा है। और स्कूल जाएंगे तो उसमें टीचर से बात भी होगी, पढ़ाई भी होगी, सब होगा।
तो मैम, आपका पूरी तरीके से कहना है कि अगर स्कूल 7 तारीख से खुल रहे हैं तो खोल देनी चाहिए, लेकिन स्कूल में सुविधाएं क्या क्या होनी चाहिए?
खुलने चाहिए, खुलने चाहिए।
क्योंकि वैक्सीनेशन भी बच्चों के जो 14 साल के हैं लगने लगे हैं।
हाँ, तो वैक्सीन हम लोग के यहाँ स्कूल में बिटिया पढ़ती है लड़की, तो उसका वैक्सीन लगने वाली है अभी 1 तारीख से, कई कई गई 5 ही गई, तो उसमें लगे आज ही लगनी थी, तो कह रहे थे आज वैक्सीन लगेगी और उसके बाद में यहाँ स्कूल खुलेगा। तो खुलने चाहिए, हम तो कहते हैं खुलें, बच्चे पढ़ें। आजकल के बच्चे नहीं पढ़ेंगे तो कब पढ़ेंगे? पहले पढ़ गए तो पढ़ गए, इंटरव्यू कर लिया, नहीं अब आज के देखो कुछ आता ही नहीं बच्चों को, वही कि घर में कितनी पढ़ाई कर लेंगे, वही खेलते खाते हैं।
तो बिल्कुल हमारे साथ ये अभिभावक थे और भी हमारे साथ स्टूडेंट हैं, उनसे भी बात करेंगे। बेटा, क्या नाम है आपका?
पल्लवी यादव।
पल्लवी, अभी तक ऑनलाइन क्लासेस चल रही थी, कौन कौन सी दिक्कतें हो रही थी ऑनलाइन क्लास में?
ऑनलाइन क्लास में जैसे कि ऑनलाइन क्लास करते हैं तो कभी कभी नेटवर्क इश्यू होता है, कभी वो मतलब मैम बोलती अलग टाइम पे है, वॉइस क्लियर नहीं आ पाती है और फिर क्रॉस क्वेश्चन पूछने में ज़्यादा ही प्रॉब्लम होती है। कभी कभी मतलब मेरा भाई, हम मतलब दो जन हैं तो पढ़ने में मतलब फ़ोन एक ही हो पाता है, तो टाइमिंग सेम रहती है जो स्कूल की रहती है, तो प्रॉब्लम होती है।
अच्छा, अभी 7 तारीख से जो सरकार ने फैसला लिया है कि स्कूल खोले जाएंगे, तो किस तरीके से तैयारियां किया है आप लोगों ने, क्योंकि एक लंबे समय के बाद फिर से स्कूल जाएंगे?
स्कूल खुलना, हम चाहते हैं स्कूल खुल जाए। स्कूल खुले तो उसके लिए कुछ गाइडलाइंस होती है, जैसे मास्क लगा लें, सैनिटाइज़र अपने साथ रखें, डिस्टेंस मेंटेन करके रखें, एक सीट पे मतलब थोड़ी डिस्टेंस पे बच्चों को बैठाया जाए। अगर बच्चे ज़्यादा हैं तो फिर स्कूल को कुछ शिफ्ट में डिवाइड करके चलाया जाए, 2-3 शिफ्टों में किया जा सकता है, इससे हमारे कॉलेज स्कूल भी चल सकता है। सर, पढ़ाई कंटिन्यू रखनी ज़रूरी है।
तो निश्चित तौर पर पढ़ाई कंटिन्यू रखनी ज़रूरी है, क्योंकि ऑनलाइन क्लासेस में बच्चों को काफ़ी ज़्यादा दिक्कतें हो रही थी। एक समय में क्लास होती थी जब उनके पास फ़ोन भी एक रहता था, ऐसे में घर के जो बच्चे होते थे, यानी कि दो बच्चे होते थे, वो एक साथ क्लास अटेंड नहीं कर पाते थे। साथ ही नेटवर्क का भी काफ़ी ज़्यादा इशू रहता था और क्लास क्वेश्चन नहीं हो पाते थे। और भी लोग हमारे साथ हैं और भी स्टूडेंट हैं, हम उनसे एक बार फिर से बात करने की कोशिश करेंगे। बेटा, क्या नाम है आपका?
अनमोल।
अनमोल, 7 तारीख से कॉलेज स्कूल फिर से खोले जा रहे हैं, आप किस तरीके से देखते हैं, कितनी तैयारियां कर रखी हैं?
कर क्या रखी है, इसमें हमारा लॉस भी बहुत हुआ है। इसमें ऑनलाइन क्लासेस में हमारा इशू भी बहुत हो रहा था, हम लोगों को पढ़ने में बहुत प्रॉब्लम भी हो रही थी। ऑनलाइन क्लासेस में कुछ समझ में नहीं आता, उसमें वीडियोज़ भी मतलब क्लियर नहीं दिखती हैं, उसमें कुछ समझ में भी नहीं आता हम लोगों को। इसमें मतलब प्रॉब्लम बहुत थी और इसमें हम लोगों का लॉस भी बहुत हुआ है। तो इसीलिए जो 7 तारीख को है स्कूल खुलने का जो आदेश आया है, उसमें स्कूल खुल जाना चाहिए। इससे हमारा जो फर्स्ट ईयर है, तो फर्स्ट ईयर की पढ़ाई भी हम लोगों की सही से नहीं हो पा रही है। इसमें जो है कुछ कुछ चैप्टर भी है, मतलब कुछ कुछ सब्जेक्ट हैं जो हम लोगों को समझ में नहीं आ पा रहे हैं ऑनलाइन क्लासेस की वजह से। और इसमें हम लोगों का जो है लॉस भी बहुत काफ़ी हो चुका है। अभी इसके लिए अगर इसी तरीके से स्कूल बंद रहेंगे तो हमारा एग्ज़ाम्स भी सही से नहीं हो पाएंगे और जो इंटर की जो हमारा सिलेबस आने वाला है, जो हम लोगों का न्यू सेक्शन स्टार्ट होगा, उसमें भी हम लोगों को प्रॉब्लम होगी आगे।
अनमोल, देखिए, आपने ये बताया कि ऑनलाइन क्लासेस में बहुत ज़्यादा दिक्कतें हो रही थी, लेकिन ऑफलाइन क्लासेस शुरू कर दी गई हैं, तो उसमें किस तरीके की तैयारियां कर रखी हैं कि स्कूल जाएंगे तो कोरोना से भी बचना है, क्योंकि कोरोना के मामले कम ज़रूर हुए हैं लेकिन पूरी तरीके से ख़त्म नहीं हुए हैं।
हाँ, पूरी तरीके से ख़त्म नहीं है तो उसके लिए स्कूल में जो है जो गाइडलाइंस रखी जाएंगी उसको हर बच्चा मतलब फॉलो करे। उससे जो है हम लोगों का जो है कोरोना भी मतलब कोरोना से भी हम लोग सेफ रहेंगे। और गाइडलाइंस अगर हम लोग फॉलो करेंगे तो गाइडलाइन फॉलो करने से भी हमें मतलब हमें ही फ़ायदा है, हमारे लिए अच्छा है जो गाइडलाइंस रखी जाएंगी। और बच्चों को जो है अलग अलग शिफ्ट पे बुलाया जाए स्कूल में, ये नहीं कि मतलब सबको एक साथ बुला लिया जाए। सबकी क्लासेज हर बच्चे की पढ़ाई भी मतलब अच्छे से होनी चाहिए उसमें। और गाइडलाइंस का मतलब जो है नियम जो गाइडलाइंस का है वो हमें लोगों को अच्छे से फॉलो करना चाहिए। और जो है पढ़ाई भी उसमें ऑफलाइन में अच्छे से होगी और जो हमारी तैयारी होगी वो ऑफलाइन क्लासेस में ज़्यादा मतलब बेहतर हो सकती है। उससे हम लोगों का लॉस भी बच सकता है जो इंटर का आने वाला है सिलेबस।
तो बिल्कुल ये हमारे साथ स्टूडेंट के साथ साथ अभिभावक भी थे, जिनका साफ तौर पे कहना है कि लंबे समय से स्कूल कॉलेज बंद थे, जिसकी वजह से उन्हें पढ़ाई में भी काफ़ी दिक्कतें हो रही थी, लेकिन अब 7 तारीख से स्कूल खोले जा रहे हैं, जिसके बाद बच्चों और अभिभावक में भी खुशी का माहौल है। और साथ ही बच्चों का भी ये कहना है कि अगर एक स्कूल में छात्रों की संख्या ज़्यादा है तो उन्हें शिफ्ट वाइज किया जाए और जो भी कोरोना की गाइडलाइन है उसको पूरी तरीके से पालन कराया जाए। वीडियो जर्नलिस्ट जुबेर के साथ अली, JK news channel, Lucknow.